Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस टीजीटी, पीजीटी, केवीएस, एनवीएस, एलटी में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। यह सीरीज नंबर 80 है एंड Basketball से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं वे सभी क्वेश्चंस यहाँ पे दिया जा रहा है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेस बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरिज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Basketball खेल की शुरुआत किसने की? तो Basketball खेल की शुरुआत किसने की? जेम्स स्मिथ ने किया। कब किया? अठारह सौ इक्यानवे में। कहाँ किया? अमेरिका के वाईएमसीए स्कूल में, ठीक है। और जेम्स स्मिथ थे कहाँ के? एक कनाडा के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मन खेल का नाम बताइए जिस पर आधुनिक Basketball आधारित है। तो कौन सा खेल है दोस्तों जिस खेल पर आधुनिक Basketball आधारित है? तो कॉर्फबॉल। कौन है? कॉर्फबॉल। नेक्स्ट है, Basketball खेल में एक दूसरे Basketball खेल में दूसरे और तीसरे मध्य में मध्यांतर का समय कितना होता है? जैसे कि दोस्तों Basketball का समय 40 मिनट होता है, दस दस मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं और इसमें पहले और दूसरे और तीसरे और चौथे में के बीच दो मिनट का गैप होता है एंड तीसरे दूसरे और तीसरे के मध्य पंद्रह मिनट का होता है। तो यहाँ पे पूछा क्या है कि दूसरे और तीसरे मध्य में मध्यांतर कितना दिया जाता है? पंद्रह मिनट का, ठीक है। नेक्स्ट है, Basketball खेल का समय होता है कितना होता है दोस्तों? दस दस मिनट के चार क्वार्टर होते हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है, Basketball खेल में पहले दस मिनट का खेल समाप्त होने पर विश्राम का समय कितना होता है? तो कितना होता है दोस्तों? दस, दो, दस, पंद्रह, दस, दो, दस, इस प्रकार होता है। तो पहले दस मिनट के बाद खेल समाप्त होने के बाद कितना विश्राम दिया जाता है? दो minute. Option number B correct होगा। नेक्स्ट है, Basketball से संबंधित ट्रॉफी है, कौन सा ट्रॉफी है इसमें? पूर्णिमा और ध्यानचंद ट्रॉफी तो है नहीं, यहाँ पे है S M Arjun Raja trophy basketball से संबंधित है। अन्य में है Todd memorial trophy, BC Gupta trophy, William Jones cup, services trophy, Prince Basalat Jang trophy, Bangalore blue challenge cup आदि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उचित मिलान करना है आपको। जैसे कि ए है डॉक्टर बीसी रॉय ट्रॉफी, ये किससे संबंधित है? फुटबॉल से। ये भी बीसी गुप्ता कहता तो Basketball से संबंधित हो जाता। तो डॉक्टर बीसी रॉय ट्रॉफी किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से। तो ए का वन ही हो जाएगा। दूसरा है लेडी रतन टाटा ट्रॉफी, किससे रिलेटेड है? तो महिला हॉकी से संबंधित है, हॉकी महिला से संबंधित है, ठीक है। बी का टू ही हो जाएगा। सी है कूच बिहार ट्रॉफी संबंधित है किससे? क्रिकेट से ही संबंधित है, यानी सी का थ्री ही हो जाएगा। डी है विलियम जोन्स कप, किससे संबंधित है? ये Basketball से संबंधित है, तो डी का फोर हो जाएगा, यानी कि सीक्वेंस से है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है Basketball की बॉल का भार कितना होता है? तो कितना होता है? 600 से साढ़े छह सौ gram. Option number D correct होगा। नेक्स्ट है Basketball कोर्ट की माप क्या होती है? तो कितना होता है Basketball कोर्ट की माप? अट्ठाईस गुणे पंद्रह मीटर होता है। एंड इसमें खिलाड़ियों की संख्या एक टीम में पांच होता है एंड पांच खिलाड़ी होते हैं, पांच अतिरिक्त खिलाड़ी होती हैं सब्स्टिट्यूट, कुल मिलाकर के बारह खिलाड़ी होते हैं। एंड नेक्स्ट है दोस्तों Basketball टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कितने होते हैं? बारह होते हैं। नेक्स्ट है Basketball के गेम में एक टीम में कितने सब्स्टिट्यूट होते हैं? तो सब्स्टिट्यूट सात होते हैं, ठीक। नेक्स्ट है Basketball कोर्ट को चिन्हित करने वाली लाइनों की चौड़ाई कितनी होती है दोस्तों? तो पाँच सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है Basketball के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही है? तो दोस्तों पहला है इसके कोर्ट की लंबाई अट्ठाईस मीटर होती है, ये तो सही है। बास्केट रिंग का व्यास सोलह इंच होती है, सही गलत है, क्योंकि अठारह इंच होता है या तो पैंतालीस सेंटीमीटर होता है। इसके कोर्ट की लंबाई छब्बीस मीटर, ये भी गलत है। बास्केट रिंग का व्यास अठारह इंच होता है, ये सही है। इसके आकार की परिधि की माप यानी छह Basketball बहत्तर सेंटीमीटर होती है, ये सही बात सही है। यानी इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, एक चार और पाँच। यानी Basketball की जो ग्राउंड होता है अट्ठाईस मीटर लंबाई होता है, रिंग का व्यास अठारह इंच यानी कि पैंतालीस से छियालीस सेंटीमीटर होता है एंड बॉल की परिधि जो होती है वो बहत्तर सेंटीमीटर तक होता है।
नेक्स्ट है, Basketball खेल का आरंभ कैसे किया जाता है? तो कैसे किया जाता है? बाल उछाल कर। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, यानी कि जंप बॉल से। नेक्स्ट है, Basketball खेल में, खेल के केंद्रीय वृत्त में बाल उछालने को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उसको? उसी से शुरू किया जाता है, जंप बॉल कहते हैं। नेक्स्ट है, Basketball मैच में बैक कोर्ट से आगे के कोर्ट में में बॉल को टीम द्वारा कितने समय में पहुंचा देना चाहिए? तो आठ सेकेंड में। यानी कि दोस्तों, जैसे कि आपके कोर्ट में बॉल है, आप दूसरे कोर्ट में आठ सेकेंड के अंदर आपको पहुंचाना होगा। वहीं पर अगर तीन सेकेंड का नियम क्या होता है, जो Basketball में प्रतिबंधित क्षेत्र होता है उसमें यदि आपके कंट्रोल में बॉल है तो उस प्रतिबंधित क्षेत्र में आप तीन सेकेंड से अधिक नहीं रह सकते। नेक्स्ट है, Basketball में एक और एक का नियम कब लागू होता है? तो इसमें कब एक और एक का नियम लागू होता है? जब टीम का सातवां फाउल पूरा हो जाए। ठीक है, जब टीम का सातवां फाउल पूरा हो जाता है तो एक और एक का नियम लागू होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों, जब किसी टीम के खिलाड़ियों से अर्ध पारी में सात व्यक्तिगत अथवा तकनीकल तकनीकी फाउल हो जाता है तो एक और एक का नियम लागू होता है। ठीक है, क्या लागू होता है? एक और एक का नियम लागू होता है। इस एक और एक नियम के अंतर्गत किसी भी खिलाड़ी द्वारा फाउल होने पर जिस विपक्षी खिलाड़ी के विरुद्ध फाउल हुआ है, फाउल किया गया है, उसी तो उसे फ्री थ्रो दी जाती है। उसे क्या दिया जाता है? फ्री थ्रो दिया जाता है। जैसा कि दोस्तों, Basketball में तीन प्रकार के फाउल होते हैं। एक होता है व्यक्तिगत फाउल यानी पर्सनल फाउल, दूसरा तकनीकी फाउल एंड दूसरा तीसरा खिलाड़ी के फाउल होते हैं। व्यक्तिगत फाउल क्या होता है? इसको कंटेंट फाउल भी बोलते हैं। जैसे कि धक्का देना, पकड़ना, रोकना यानी पुशिंग, हैंडलिंग, ब्लॉकिंग, मारना, कोहनी मारना, आक्रमण का करके साथी रक्षात्मक खिलाड़ी को रोकता है तो भी इसे इलीगल स्क्रीन कहेंगे, यानी पांच फाउल पर बाहर हो जाएंगे, पांच व्यक्तिगत फाउल होने पर बाहर हो जाएगा। एंड तकनीकी फाउल, टेक्निकल फाउल में क्या होता है कि नॉन कॉन्टेक्ट फाउल भी इसको बोलते हैं, जैसे कि गाली देना, मिसबिहेव करना, आंखों के आगे हाथ लहराना, कोहनियों को अधिक लहराना, रिंग पर लटकना, ऑफिशियल का अनादर करना, ये सब फाउल होता है। ये दो फाउल होता है, दो फाउल पर बाहर होंगे। एन होता है प्लेयर फाउल, दो फाउल प्लेयर फाउल होता है। जैसे कि प्लेयर फाउल में क्या होता है कि पांच व्यक्तिगत फाउल और दो तकनीकी फाउल।
दो खिलाड़ी विहीन व्यवहार फाउल होने पर मैदान से बाहर, यानी कुल सात फाउल होने पर, जब प्लेयर फाउल में पाँच व्यक्तिगत फाउल और दो तकनीकी फाउल होने पर, सात फाउल होने पर एक और एक का नियम लागू होता है। ठीक है, नेक्स्ट है Basketball रिंग का व्यास होता है, कितना होता है? पैंतालीस सेंटीमीटर, कहीं कहीं अठारह इंच या छियालीस सेंटीमीटर भी मिलता है। नेक्स्ट है Basketball में न्यूट्रल जोन की लंबाई कितनी होती है? तो कितना होता है? चालीस सेंटीमीटर। ठीक है, नेक्स्ट है शिफ्टिंग का संबंध है, किससे संबंधित है शिफ्टिंग का? Basketball से। अन्य में कौन का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि इसमें double foul, front court, court, dribble, free throw, personal contact, jump ball, playing time, ring, on basket, out of bounds, intermission, violence, violation, carrying, shifting zone, continuity pass, dead ball. Dead ball, dead ball शब्द क्रिकेट और Basketball दोनों में प्रयोग किया जाता है। आठ सेकेंड नियम, चौबीस सेकेंड नियम, पियोट आदि का प्रयोग किया जाता है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है सेट शॉट होता है। सेट शॉट किसमें संबंधित है? Basketball से। ठीक है, सेट शॉट शब्द Basketball से संबंधित है। जैसा कि दोस्तों यह एक ऐसा शॉट होता है जो बिना किसी रुकावट के बहुत अच्छी संतुलन की अवस्था से लगाया जाता है। सेट शॉट बास्केट से एक निश्चित दूरी से स्थिर अवस्था में खड़े होकर दोनों हाथों से बॉल को बास्केट में डालकर अंक अर्जित करने हेतु लगाया जाता है, लगाया गया शॉट है। Basketball से संबंधित कुछ अन्य शब्दों को जैसे कि रिबाउंड किसे किया कहा जाता है, जैसे कि रिबाउंड इस शब्द का प्रयोग तब किया जाता है जब बॉल बैकबोर्ड या बास्केट से टकराकर वापस आती है तो उसे रिबाउंड बोलते हैं। थ्रो इन शब्द का प्रयोग जैसे कि बॉल कोर्ट से बाहर जाने के बाद फिर से खेलने के लिए थ्रो इन का प्रयोग किया जाता है। ड्रिबलिंग बॉल को आगे बढ़ाने के लिए मल्टीपल फाउल, जब दो या दो से अधिक खिलाड़ी, जब दो या दो से अधिक खिलाड़ी एक ही समय पर विरोधी पर फाउल करे तो इसे मल्टीपल फाउल कहते हैं। और मल्टीपल थ्रो की थ्रोज किसे कहते हैं? विरोधी द्वारा फाउल किए जाने पर उसी समय जब खिलाड़ी को अनेक फ्री थ्रो दी जाती है तो इन्हें मल्टीपल थ्रोज कहते हैं।
नेक्स्ट है, फास्ट ब्रेक शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो फास्ट ब्रेक Basketball में किया जाता है। फास्ट ब्रेक अथवा तेज आक्रमण शब्द का प्रयोग Basketball में किया जाता है। आक्रमण की इस शैली में विरोधी की रक्षा पंक्ति में पंक्ति को तेजी से भेदने का प्रयास किया जाता है। आक्रमण की शीघ्रता ही इसका मुख्य आधार होता है। नेक्स्ट है, कार्यनीति शीघ्रगामी विश्राम यानी फास्ट ब्रेक किस खेल से संबंधित है? तो Basketball से। नेक्स्ट है, अल्टरनेटिंग पोजीशन इंडिकेटर का प्रयोग किस खेल में होता है? तो Basketball में। नेक्स्ट है, किस खेल में तीन सेकंड का नियम लागू किया जाता है? तो किस खेल में? Basketball में। तीन सेकंड का नियम क्या होता है दोस्तों कि इसके अनुसार जब गेंद किसी टीम के अधिकार में हो तो उसकी टीम का कोई भी खिलाड़ी विरोधी टीम के प्रतिबंधित क्षेत्र जो होता है उसमें तीन सेकंड से अधिक नहीं रह सकता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी चोट Basketball खिलाड़ियों में आम है? तो इसमें दोस्तों ज्यादातर टखने की अग्र पार्श्विक अस्थिबंध में चोट लगता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, Basketball के खेल में तीन अंक की रेखा की दूरी बास्केट से कितनी होती है? तो कितनी होती है? इसकी रेखा होती है छह दशमलव सात पाँच मीटर दोस्तों। इस समय बढ़ा दिया गया है, यानी बाईस फीट एक दशमलव सात पाँच इंच कर दी गई है। पहले छह दशमलव दो पाँच मीटर था। एंड दोस्तों अब तीस सेकंड के नियम के स्थान पर चौबीस सेकंड का नियम लागू किया गया है। नेक्स्ट है, Basketball खेल में तीन अंकों के लिए क्षेत्र होता है। तीन अंकों के लिए क्षेत्र कितना होता है? छह दशमलव सात पाँच मीटर। ठीक है, यानी प्रतिबंधित क्षेत्र की लंबाई कितनी होती है? छह दशमलव सात पाँच मीटर। नेक्स्ट है, माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित हैं? तो माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित हैं? Basketball से। यानी सत्रह फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में जन्मे माइकल जॉर्डन एक पूर्व Basketball खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है, किसने कहा कि बाधाओं को आपको रोकना नहीं चाहिए? यदि आप एक दीवार से टकरा जाते हैं तो मुड़कर हार न माने, उसे कैसे चढ़ना है यह सोचें, उसे अंजाम दे या उस पर विजय पाए। यह किसने कहा है? तो माइकल जॉर्डन जी ने कहा है। तो दोस्तों ये था जितने भी Basketball के क्वेश्चंस पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में, वो सभी क्वेश्चंस यहाँ पे रखे गए हैं।
आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे, सभी क्वेश्चंस आपके लिए हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।